हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा 5 पर्यावरण अध्ययन यानी EVS के अंतर्गत चैप्टर नंबर 10 बोलती इमारतें। आप ध्यान दें, हम आपको बताएंगे इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर, लेकिन इससे पहले आइए पढ़ लेते हैं पाठ। आप भी हमारे साथ साथ पढ़ें। पाठ का नाम है बोलती इमारतें। तो बच्चों, आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये है आपका चैप्टर नंबर 10 बोलती इमारतें। पहुँचे गोलकोंडा। आप भी हमारे साथ साथ पढ़ें। आखिरकार आज हम दीदी के साथ चल ही पड़े गोलकोंडा के लिए। दीदी इतिहास पढ़ती है और हमें उनके साथ इमारतें देखने में बड़ा मज़ा आता है। शैलजा, शैलजा क्या कहती है? अरे बाप रे, कितना बड़ा दिखता है यह किला। आप भी देख रहे हैं ना बच्चों, यहाँ पर ये है गोलकोंडा का किला। श्रीधर कहते हैं, और कितनी ऊंचाई पर है। कल्याणी, अरे यह दरवाज़ा भी तो देखो, कभी देखा है इतना लंबा चौड़ा गेट? आप देख रहे हैं ना बच्चों, यहाँ पर ये है लंबे चौड़े गेट, ये देखिए यहाँ पर। और शैलजा फिर कहती है, बहुत भारी भी लगता है, पता नहीं कितने लोग मिलकर खोलते बंद करते होंगे इसे। कल्याणी कहती है, गेट पर ये नुकीले लोहे के भाले जैसे क्या दिख रहे हैं, ये क्यों लगाए गए होंगे? शैलजा, इतनी मोटी मोटी दीवारें भी तो देखो। श्रीधर, कभी इतनी चौड़ी दीवार नहीं देखी। कल्याणी, यह दीवार कहीं कहीं गोलाई में आगे की तरफ निकली हुई है। तो आप भी देख रहे हैं ना बच्चों, ये है यहाँ पर गेट, और किस प्रकार से यहाँ पर ये गेट जो है खुलता होगा, आप सोच सकते हैं कितना बड़ा दरवाज़ा है। दीदी कहती है, यह बुर्ज है, देखो बुर्ज दीवार से ज़्यादा ऊंचे हैं। इस किले की बाहरी दीवार में 87 यानी 87 बुर्ज हैं। मोटी दीवारें, लंबा चौड़ा गेट और इतने सारे बुर्ज, सुरक्षा के कितने कड़े इंतजाम थे। तो इस प्रकार बच्चों आपने देखा यहाँ पर इस बड़े से गेट में या छोटा दरवाज़ा क्यों बना है, यही सोच रहे हैं ये सारे बच्चे। कौन कौन है ये? कल्याणी, श्रीधर और शैलजा, साथ में दीदी। और आगे सोचो बच्चों इस बारे में, यहाँ पर आपके लिए सोचो, इतने सारे बुर्ज क्यों बनाए गए होंगे। नंबर 2, बुर्ज में ये बड़े बड़े छेद क्यों बने होंगे? सीधे सपाट दीवार से झांकने में और एक ऊंचे बुर्ज से झांकने में क्या अंतर होगा? अगला है, बुर्ज के पीछे खड़े हुए छेदों में से देखने वाले सिपाहियों को हमला करने में क्या मदद मिलती होगी? तो इस प्रकार से आप देख रहे हैं बच्चों, ये आपके लिए प्रश्न है और इन सारे प्रश्नों के उत्तर हम आपको इसी वीडियो में अंत में बताने वाले हैं। तो आप लगातार देखते रहें वीडियो और जुड़े रहें हमारे साथ। इसी प्रकार आगे यहाँ पर आप देख रहे हैं बच्चों, किले में कितना कुछ। शैलजा, शैलजा कहती है, क्या यह किला राजा ने अपने रहने के लिए बनाया होगा या पुर, कितना पुराना होगा? कल्याणी कहती है, बाहर लिखा तो था सन 1518 यानी कि 1518 से सोलह सौ सत्तासी, 1687 तक यहाँ कुतुब शाही सुल्तानों ने एक के बाद एक राज किया। दीदी कहती है, हाँ, उससे भी पहले सन 1200 में यह किला मिट्टी का बना था और यहाँ दूसरे राजाओं का राज था। आगे शैलजा कहती है, अरे इस बोर्ड पर किले का नक्शा है। श्रीधर कहता है, इस नक्शे में कितने सारे बाग और कारखाने दिख रहे हैं और देखो किले के अंदर कई सारे महल भी हैं। शैलजा कहती है, इसका मतलब तो यहाँ पर सुल्तान के अलावा और भी बहुत से लोग रहते होंगे, किसान और कारखानों में काम करने वाले लोग भी तो रहते होंगे। कल्याणी कहती है, फिर यह तो पूरा शहर भी शहर ही होता होगा। तो बच्चों आप भी हमारे साथ पढ़ रहे हैं ना, यहाँ पर आपके टीचर के लिए लिखा हुआ है शिक्षक संकेत। बच्चों का ध्यान इस बात पर आकर्षित करें कि ऊंची गोल आकार की दीवार से चारों तरफ दूर दूर तक देखा जा सकता है। तो आप भी देख सकते हैं ना बच्चों, किसी ऊंची दीवार पर यदि आप चढ़ जाते हैं तो आपको दूर दूर तक दिखाई देता है। इसके साथ ही आगे पढ़ते हैं सुल्तान का महल। तो बच्चों आप देख रहे हैं यहाँ पर साथ साथ आप भी पढ़ेंगे सुल्तान का महल। श्रीधर, ये सीढ़ियाँ तो खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही हैं। शैलजा कहती है, उस जमाने में भी दो मंजिला इमारत थी। कल्याणी कहती है, अब तो वह टूटी फूटी हालत में है, लेकिन अंदाज़ा तो होता है कि इसमें कितने बड़े बड़े हॉल और कमरे होंगे। श्रीधर कहता है, और यह देखो दीवार पर कितनी बारीक और खूबसूरत नक्काशी की गई है। कल्याणी, एक छत पर हमने फव्वारे जैसा भी तो देखा था। तो आप देख रहे हैं ना बच्चों, यहाँ पर कितना सुंदर यहाँ पर जो है बना रखा है। इस चित्र को देखें आप, और यहाँ पर जो है सभी कुछ आपको ये सब नजर आएगा जो ये बातें कर रहे हैं। आगे दीदी कहती है, हाँ, इस किले में कई बड़े बड़े टैंक और फव्वारे थे जिनमें हर समय पानी चलता रहता था। वाह, उस जमाने की इंजीनियरिंग। यहाँ पे पढ़ते हैं, आप भी हमारे साथ पढ़ें। सोचो, आज भी इंजीनियर जब मकान बनाते हैं तो कई जगह बरसातों में सीलन आ जाती है। यहाँ तो छत पर पानी के फव्वारे चलते थे, तब भी ये इमारतें कितनी समझ से बनाई गई थी। सोचें कि 500 साल पहले लोग कैसे रहते थे। दिमाग में कई सारे सवाल आते हैं, जैसे पानी इतनी ऊंचाई पर कैसे चढ़ता होगा। तुम भी अनुमान लगाओ। तो बच्चों आप भी अनुमान लगाएं।
और यहाँ पर देख रहे हैं ना आप, ये दे फव्वारा बना हुआ है यहाँ पर, किस प्रकार से ये बना होगा, आज से 500 साल पुरानी बात की जा रही है बच्चों। तो उस ज़माने में भी कितनी अच्छी अच्छी यहाँ पर इंजीनियरिंग की गई है। इसके बाद है सोचो और चर्चा करो, फव्वारे कैसे चलते होंगे, नंबर एक। नंबर दो, हवा और रोशनी का क्या इंतजाम होता होगा। नंबर तीन, सामने के चित्र में दीवार पर की गई नक्काशी को ध्यान से देखो, इतनी सुंदर और बारीक नक्काशी करने में किन औजारों का इस्तेमाल होता होगा, कैसे बनते होंगे बच्चों। और साथ साथ यहाँ पर आगे आप पढ़ें कि हमारे देश में आज भी कई जगह बिजली नहीं है, पर जिन जगहों पर बिजली है अगर वहाँ एक हफ्ते तक बिजली ना आए तो कौन-कौन से कामों के लिए बहुत मुश्किल होगी। तो यहाँ पर देख रहे हैं ना बच्चों आप, किस प्रकार से यहाँ पर नक्काशी की गई है, कितनी बारीकी से की गई है। तो आप इन प्रश्नों के उत्तर हमारे साथ अभी देखेंगे इसी वीडियो के अंत में, इसलिए आप लगातार वीडियो को देखते रहें और सुनते रहें ये पूरा पाठ, हमारे साथ साथ आप इसे पढ़े भी। आगे बच्चों, कहाँ है पूरब पश्चिम? तुम जिस जगह पर हो वहाँ पर सूरज किस तरफ से उगता है और किस तरफ डूबता है, पता करो कि तुम जहाँ खड़े हो वहाँ से पूरब दिशा में क्या-क्या है, तुम्हारे पश्चिम में क्या-क्या है। अब पता करो कि तुम्हारे उत्तर और दक्षिण में क्या-क्या है। तो आप देख रहे हैं ना बच्चों, किस प्रकार से ये लड़की यहाँ पर खड़ी हो रखी है सूरज की ओर मुंह करके। तो आपको इससे दिशाओं का पता चल जाएगा, क्योंकि सूरज हमेशा पूरब दिशा में होता है और सूरज के ठीक पीछे यहाँ पर सामने देखें इस लड़की के पीछे ये होगा पश्चिम। यहाँ सूरज की तरफ पूरब और यहाँ पश्चिम, यहाँ पश्चिम होगा और उसके दाहिने हाथ की तरफ यहाँ पर दक्षिण और इधर उस बाएं हाथ की तरफ उत्तर। तो इस प्रकार से आपको दिशाओं का अंदाज़ा हो जाएगा। तो बच्चों, इस प्रकार आपने जाना किस प्रकार से हम पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण का पता लगा सकते हैं। जिधर को सूरज निकलता है उसे पूरब कहते हैं और जिधर को सूरज डूबता है उसे पश्चिम। आप सूरज की तरफ मुंह करके खड़े हो जाएं और आप सीधे सूरज को देखें, जिधर से सूरज आपको दिखाई देगा, जहां पर पूरब दिशा की ओर आप मुंह करके खड़े हो जाएं और उसके ठीक पीछे आपके पीछे पश्चिम होता है, दाहिने हाथ की तरफ आपके दक्षिण और उत्तर जो है बाएं हाथ की तरफ। इसके बाद आपके लिए यहाँ पर बताओ और लिखो। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ना, गोलकोंडा के नक्शे को देखो, चारों दिशाएं तीर के समान से दिखाई गई हैं। पहला यहाँ पर कै वाला, अगर तुम बोडली दरवाजे से किले के अंदर देख रहे हो तो कटोरा हौज किस दिशा में है। और दूसरा प्रश्न है यहाँ पर, अगर कोई बंजारा दरवाजे से अंदर आ रहा है तो कटोरा हौज उसकी किस दिशा में होगा।
आगे गह है, बाला हिसार से तुम किस दिशा में चलोगे कि मोती महल पहुंच जाओ। गह है, किले की बाहरी दीवार पर कितने दरवाजे दिख रहे हैं। गह है, गिनकर बताओ किले में कितने महल हैं और चह है, पानी के लिए क्या क्या इंतजाम दिख रहे हैं। इसी प्रकार से बच्चों, जैसे मैंने आपको बताया था कि अभी हम पढ़ रहे हैं पाठ, इन सारे प्रश्नों के उत्तर भी आपको अभी हम इसी पाठ के इसी वीडियो के अंत में दिखाने वाले हैं। आप लगातार इसी तरह हमारे साथ इस वीडियो को देखते रहें और पढ़ते रहें पाठ तब तक। उसके बाद इसके जो प्रश्न उत्तर होंगे वो भी आप देखें और अपनी नोटबुक में नोट करेंगे। आगे लिखा है कि नक्शे में एक सेंटीमीटर ज़मीन पर 110 मीटर की दूरी दिखाता है। आप बताओ नक्शे में फतेह दरवाजे से बाला हिसार कितने सेंटीमीटर की दूरी पर है? ज़मीन पर वह दूरी यहाँ पर मीटर में होगी, तो कितने मीटर में यहाँ पर आपको लिखना होगा। आगे मकई दरवाजे से फतेह दरवाज़ा कितनी दूर है? ये सब प्रश्नों के उत्तर आपको अभी हम बताने वाले हैं। यहाँ पर आपके शिक्षक के लिए लिखा है, जो इस पाठ को पढ़ाएंगे आपके शिक्षक क्या करेंगे, वो आपको ये सब चीज़ें बताएंगे। बच्चों को दिशाओं पहचानने में बहुत समय लगता है। जो दिशाएं होती हैं ना बच्चों, आप पहचान लेते हैं नहीं ना? तो अभी हमने आपको बताई थी कि किस प्रकार से आप दिशाएं पहचान सकते हैं। आप पूरब की ओर मुंह करके, यानी सुबह सवेरे जब आप देखते हैं कि सूरज निकल गया आसमान में, तो आप उसकी तरफ मुंह करके खड़े हो जाएं। जिधर को सूरज निकलता है वो पूरब कहलाता है, ठीक आपके पीठ के पीछे पश्चिम, और जिधर को आपका दाहिना हाथ है जिससे आप खाना खाते हैं ना, राइट हैंड, उधर को आपके जो है दक्षिण दिशा होगी, और बायां हाथ जो होगा आपका, बाएं हाथ की तरफ उत्तर दिशा। तो बच्चों को जो यहाँ पर जो लिखा गया है कि शिक्षक जो है बच्चों को इसी प्रकार से समझाएंगे। वे उत्तर और दक्षिण दिशा को पहचानने में अधिकतर गलती कर देते हैं। तो उत्तर कैसे होता है बच्चों? बाएं हाथ की तरफ उत्तर और दाहिने हाथ की तरफ दक्षिण। हम बड़े भी कई बार सोचते हैं उत्तर ऊपर होता को होता है, कई बार कागज़ पर भी हम उत्तर पूरा ऊपर की ओर दिखाते हैं। दी गई गतिविधियों से यह अपेक्षा नहीं की जाती कि बच्चे पहली बार में अपनी समझ बना लेंगे। प्रश्न क्या कह गए में बच्चे उत्तर बच्चे सामने पीछे दाएं बाएं में देख सकते हैं। दिशाओं की अवधारणा को अपने निजी अनुभव से जोड़ना जरूरी है। तो इसलिए बच्चों आप ध्यान दें, हम आपको एक बार फिर से बताते हैं। यहाँ पर इस प्रकार से आप जो है एक लाइन खींचें और दूसरी लाइन ऐसे देख रहे हैं ना आप, यहाँ पर ये कौन सा साइन बन गया, प्लस का साइन बन गया। तो कागज़ में जब भी बनाते हो आप पूरब किधर होगा, पूरब इधर होता है। आप ध्यान दें बच्चों, हम आपको अच्छे से समझा रहे हैं। आप क्या करेंगे, अपने कागज़ में अपनी कॉपी में अपने सामने एक ऐसा प्लस का निशान बनाएंगे और प्लस के निशान में इधर को जो होगा आप लिखेंगे पूरब, ये है ना आपके दाहिने हाथ की तरफ को, और इधर को क्या होगा, पश्चिम। किधर होगा, इस साइड में लिखेंगे आप पश्चिम, और जो ऊपर को होगा, ये जो लाइन गई ना ऊपर को, ये क्या होगी, ये होगी उत्तर।
और यहाँ पर जो नीचे को लाइन आ रही है ये होगा दक्षिण। तो आप समझ गए ना बच्चों किस प्रकार से पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण होता है। दिशाओं का ज्ञान आपको हो गया होगा। यहाँ पर हमने आपको बता दिया इस लाइन के द्वारा। देख रहे हैं आप यहाँ पर ये प्लस का साइन हमने बनाया और इस साइन में जब भी आप अपनी नोटबुक में दिशाएं समझना चाहते हैं ऐसे जो है साइन बनाएं आप, एक प्लस का साइन बनाएं ऐसे, और उसके जो है ठीक इधर को पूरब, इधर को पश्चिम, इधर को उत्तर और इधर को दक्षिण। समझ गए बच्चों? तो इस प्रकार से आपके टीचर भी आपको समझा सकते हैं। इसके बाद आगे पढ़ते हैं गोलकोंडा किले का नक्शा। तो यहाँ पर आप पढ़ रहे हैं हमारे साथ, और यहाँ पर जो है इसी प्रकार से नक्शा बना हुआ है बच्चों। आप ध्यान दें गोलकोंडा का नक्शा जैसे मैंने आपको बताया था उसी प्रकार से यहाँ पर आप ये नक्शा देख सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या दिख रहा है यहाँ पर? उत्तर दिख रहा है ना आपको, ये लाल साइन के अंदर रेड साइन है, यहाँ पर उत्तर लिखा है। इधर को क्या लिखा है? पश्चिम। और यहाँ पर क्या लिखा है बच्चों? पूरब। और ठीक इसके नीचे क्या लिखा होगा? दक्षिण लिखा है ना। तो इसी प्रकार से ये नक्शा है जैसे मैंने आपको बताया था। कैसे बताया था आपको बच्चों? ऐसे एक साइन किया था और ऐसे मैंने लगाया था साइन, और मैंने क्या कहा था? पूरब इधर को, तो ये है ना पूरब आपका, और मैंने कहा था इधर को पश्चिम, तो ये है पश्चिम। और इसी प्रकार से ऊपर को उत्तर और नीचे को दक्षिण। आप इस नक्शे को बार बार देखें, उत्तर और नीचे दक्षिण। तो इसी प्रकार से जैसे मैंने आपको समझाया था ये पूरा नक्शा उसी प्रकार से बना हुआ है। तो आप समझ गए होंगे कि जो मैंने आपको बताया यहाँ पर बिल्कुल सही था। इसके बाद बच्चों आगे पढ़ते हैं यहाँ पर ये हमले क्यों। हम बातें कर ही रहे थे कि श्रीधर ने तोप दिखाने के लिए हमें आवाज़ दी। तोप को देखने की उत्सुकता में हम सब भी तेज़ी से वहाँ पहुँचे। यहाँ पर देख रहे हैं ना आप बच्चों, ये है तोप। पुराने ज़माने में इस प्रकार की तोपें हुआ करती थी और ये थे तोप के गोले जो इनको तोप के अंदर डाल के इन्हें दागा जाता है। शैलजा क्या कहती है? यह तोप तो कुतुबशाही सुल्तान की ही होगी। दीदी कहती है तोप का इस्तेमाल औरंगजेब ने किया था। जानते हो औरंगजेब बादशाह को पूरी फौज बंदूकों और तोपों के साथ यहाँ हमला करने आई थी, पर वह किले में घुस भी नहीं पाई। उसकी पूरी सेना आठ महीनों तक बाहर ही बैठी रही। कहाँ बच्चों? किले के बाहर। शैलजा कहती है दिल्ली से इतनी दूर यहाँ तक फौजें फौज तोपों के साथ क्यों आई होंगी? दीदी कहती है बादशाह हो या राजा, सभी का यही खेल है, अपना राज फैला सकें, छोटे छोटे राजाओं और सुल्तानों से अपना रिश्ता जोड़ सकें और उन्हें अपने इलाके में शामिल कर सकें। इसके लिए कभी तो दोस्ती और चापलूसी से काम चलाते थे, कभी परिवार में शादी कराकर या फिर हमला कर कर। तो बच्चों आप समझ गए क्यों जो है इतने बड़े बड़े राजा लोग एक दूसरे के साथ इस प्रकार का व्यवहार करते थे।
और आगे कल्याणी कहती है, इतनी तोपों और बंदूकों के साथ भी बादशाह की सेना अंदर क्यों नहीं घुस पाई? तो शैलजा कहती है, इतनी सारी मोटी मोटी दीवारें नहीं देखी और नक्शे में भी तो दीवार से लगी एक लंबी गहरी खाई भी दिखती है, तो सेना अंदर कैसे आती? क्योंकि बच्चों अगर बीच में जो है एक गहरी खाई थी और उस खाई को पार करना उनके लिए मुश्किल हो गया था। श्रीधर कहता है, अगर सेना किसी दूसरी तरफ से आने की कोशिश करती तो भी यहाँ बुर्ज पर बैठे सिपाहियों को दूर दूर तक सब कुछ साफ नजर आ जाता, मुश्किल तो हुआ कोई हमला करना। तो इस प्रकार से बच्चों जो ये खाई बनी हुई थी, इस खाई के पार जो जहाँ पर ऊंची जगह थी वहाँ से दुश्मनों को आराम से देखा जा सकता था और उन पर हमला किया जा सकता था। कल्याणी कहती है, सोचो फौज घोड़ों और हाथियों पर सवार हाथों में बंदूकें लिए आगे बढ़ रही है, यहाँ सुल्तान के फौजी बंदूकों के साथ तैनात है। शैलजा, ओहो, पता नहीं इस लड़ाई में दोनों तरफ के कितने ही सिपाही और लोग मारे गए होंगे, हमले होते ही क्यों हैं? आगे श्रीधर कहते हैं, अरे तोप तो बहुत पुरानी बात हुई, आजकल तो बहुत सारे देशों के पास न्यूक्लियर बम हैं। आपने सुना है ना बच्चों, न्यूक्लियर बम है, एटम बम है, परमाणु बम है, इससे तो एक ही बार में कितनी ही तबाही हो सकती है। क्योंकि बच्चों जो पुराने ज़माने में तोप से गोले दागे जाते थे उनसे दो चार दस लोग मारे जाते थे, लेकिन आजकल तो ऐसे ऐसे बम बन चुके हैं कि एक बार एक बम फेंक दो और पूरा का पूरा देश साफ। आगे यहाँ पर है बच्चों, चर्चा करो, क्या तुमने हाल ही में सुना है किसी देश ने दूसरे देश पर हमला किया हो? और पता करो यह हमला क्यों हुआ होगा, किस तरह के हथियार इस्तेमाल किए गए थे और किस किस तरह का नुकसान हुआ। तो बच्चों इन प्रश्नों के उत्तर हम आपको इसी वीडियो में अभी बताने वाले हैं। आप इसी प्रकार हमारे साथ इस पाठ को पढ़ते रहें। आगे है पता करो, श्रीधर ने किले में जो तोप देखी थी वह कांसे की बनी है। तुमने कभी कांसे की कोई और चीज़ देखी है क्या? कांसे की चीज़ें हमारे हजारों साल हम से पहले आदिवासी बनाते आए हैं। तो बच्चों आप ध्यान दें, कांसे की चीज़ें हजारों साल पहले से आदिवासी बनाते आए हैं। आपके घर में भी होगी कांसे की थाली, कांसे का लोटा, कांसे का गिलास होंगे ना आपके पास बर्तन? नहीं होंगे तो अपने जो है मम्मी पापा दादा दादी से पूछें कि कांसे की थाली कैसी होती थी। और आगे आज भी सोचकर हैरानी होती है, गहरी खानों में भी से तांबा और टिन कैसे निकालते, पिघलाते होंगे, फिर कैसे उनसे सुंदर सुंदर चीज़ें बनाते होंगे। तो बच्चों आपको मालूम हुआ यहाँ पर ऐसे क्यों लिखा है? क्योंकि तांबा और टिन को मिलाकर ही कांसा बनाया जाता है। आगे तुम्हारे घर में या आसपास कांसे के कौन कौन सी चीज़ें थी या आज भी हैं, रंग से पहचानने की कोशिश करो कि कौन कौन सी चीज़ें तांबे या पीतल की ओर कांसे की बनी हैं। तो मैंने कहा था ना आपको कि आपके घरों में पुराने समय से कांसे के बर्तन रहे होंगे। आप अपने मम्मी पापा दादा दादी से पूछें, उन्होंने कांसे के बर्तन देखे हैं। यदि आपके घर में होंगे तो वे आपको भी दिखा देंगे, आप उन्हें रंग से पहचान सकते हैं।
आगे बच्चों, जब टेलीफोन नहीं था, यहाँ पर जो है आइए पढ़ते हैं कि जब टेलीफोन नहीं था, दीदी हमसे राजा के महल में एक जगह खड़े रहने के लिए कहकर खुद फतेह दरवाजे पर चली गई। कुछ देर बाद दीदी की आवाज़ आई, होशियार, मैं सुल्तान अबुल हसन हूँ। मुझे गाना बजाना और कुचिपुड़ी नृत्य बहुत पसंद है। हमें बहुत हंसी आई, लेकिन हम हैरान भी थे कि दीदी की आवाज़ इतनी दूर तक पहुंची कैसे। बाद में उन्होंने बताया कि फतेह दरवाजे पर खड़े होकर कुछ भी बोले तो राजा के महल में यहाँ सुनाई देता है। तो इस प्रकार से बच्चों है ना ये करामाती दरवाज़ा यहाँ पर, और इस महल में कितने जो है चमत्कार था यहाँ पे कि वहाँ पर कुछ भी बोलो तो दूर तक राजा के दरवाजे तक सुनाई दिया जाता था। इसके बाद यहाँ पर आपके लिए आपके अध्यापक जो आपको पढ़ाएंगे टीचर संकेत में तांबे और पीतल के बर्तनों के चित्र बूंद बूंद दरिया दरिया पाठ में भी दिए गए हैं। बच्चों को प्रोत्साहित करें कि वे रंगों से अलग अलग धातुओं को पहचान पाएँ। तो बच्चों हम आपको बता दें कि आप अपनी पाठ्य पुस्तक के बूंद बूंद दरिया दरिया पाठ को एक बार फिर से देखें और उसमें आपको दिख जाएंगे पीतल के बर्तन, तांबे के बर्तन, और उन्हें जो है आप जो है रंग से पहचानें और धातुओं को पहचान करें। इसके बाद आगे है यहाँ पर पानी का इंतजाम। तो बच्चों पानी का इंतजाम की बात करते हैं, किस प्रकार हुआ करता था। यह चित्र उस जमाने की बहुत पुरानी पेंटिंग को देखकर बनाया गया है। सोचो बैलों का इस्तेमाल क्यों हो रहा है। यहाँ पर आप देख रहे हैं ना बैलों का इस्तेमाल क्यों हो रहा है, देख सकते हैं बच्चों आप इस चित्र में। यहाँ पर जो है बैल पानी खींचने का काम कर रहे हैं। जैसे आजकल आपके घरों में मोटर लगी होती है ना, तो मोटर कैसे चलती है, बिजली से चलती है। तो पुराने ज़माने में बैल जो है इसको मोटर को चलाते थे, ड्रम को खींचते थे और पानी ऊपर निकाला जाता था। अंदाज़ा लगाओ कि बैलों के घूमने से इस डंडे के ठीक नीचे लगा ड्रम किस दिशा में घूमेगा, उसके साथ लगा दांतेदार पहिया फिर किस दिशा में घूमेगा, हाथ के इशारे से बताओ। तो आप बता सकते हैं बच्चों किस दिशा में घूमेगा दांतेदार पहिया। ये देख रहे हैं ना आप, यहाँ पर ये दे रखा है, ये यहाँ पर एरो दे रखा है, ड्रम है ये, और इस प्रकार से यहाँ पर जो है एक एरो इधर को दे रखा है, एक इधर को दे रखा है। तो आप इनको समझें। और आगे देखो, दांतेदार पहिए से लगा डंडा जमीन के नीचे से जाकर किस पहिए से जुड़ा है। और आप देख सकते हैं यहाँ पर यह है जमीन के नीचे लगा हुआ। यहाँ पर देखें मिट्टी के पाइप लगे हुए हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं ना, यहाँ पर ये छोटे छोटे जो हॉल से दिख रहे हैं आपको, ये क्या है, मिट्टी के पाइप लगे हैं। बैलों के घूमने से डिब्बों की माला पानी को कैसे ऊपर चढ़ाती है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं बच्चों किस प्रकार से जो है बैलों के घूमने से ये जो है पानी ऊपर चढ़ता जाता है। ये, ये देखें आप यहाँ पर बर्तन जो है लगे हुए हैं, एक के बाद एक बर्तन लगा हुआ है। तो जैसे यहाँ से अगर बैल इसको पहिए को घुमाएंगे तो इन बर्तनों में, खाली बर्तनों में पानी बैठता चला आएगा और पानी भरता हुआ भरा हुआ बर्तन ऊपर आ जाएगा और खाली बर्तन उसमें से पानी पलट दिया गया होगा वो नीचे चला जाएगा। और इसके बाद बैलों के घूमने से डिब्बों का माला, डिब्बों की माला पानी को कैसे ऊपर चढ़ाती है। अब क्या कुछ पता चला कि किस तरह पानी को कुएँ से निकालकर टैंकों में भरा जाता होगा। आज भी हमें किल, किले की दीवार में मिट्टी के पाइप दिखते हैं। इन्हीं के ज़रिए महल में जगह जगह पानी पहुंचाया जाता होगा। तो इन पाइपों के द्वारा पहुंचाते थे बच्चों। इसके बाद आगे पढ़ते हैं। तुमने इस तरह एक दूसरे से जुड़े पहियों को, पहियों का इस्तेमाल होते हुए और कहाँ देखा, जैसे साइकिल में गियर या कहीं। तो आपने साइकिल तो देखी होगी बच्चों। अपने आसपास देखो और पता करो कि आज ज़मीन के नीचे से पानी को ऊपर तक कैसे कैसे चढ़ाया जाता है। तो कैसे चढ़ाया जाता है बच्चों? मोटर के द्वारा। मोटर चलाते हैं ना आपके घरों में और उसे पानी ऊपर आ जाता है। आगे बिजली से पानी को ऊपर तक कैसे चढ़ाया जाता है, बिना बिजली के पानी को ऊपर कैसे चढ़ाएंगे? तो आप सोच सकते हैं बच्चों, बिना बिजली के कैसे चढ़ाएंगे। आगे हाल क्या बेहाल क्यों, यहाँ पर है आवाज़ निकालते और उनकी गूंज सुनते हुए सभी इस मेहराब के नीचे से गुजर रहे हैं, गुजर रहे थे। तो यहाँ पर देख रहे हैं ना आप बच्चों, यहाँ से गुजर रहे थे सभी, सभी लोग यहाँ से चल रहे थे। दीवार पर लिखना मना है, यहाँ पर आप देख रहे हैं ना, आजकल भी देखते हैं आप कई जगह लिखा होता है दीवारों पर लिखना मना है। श्रीधर बोलते हैं पत्थरों के नीचे इस सुरंग जैसी जगह में बहुत ठंडी हवा आ रही है। यहाँ पर देख रहे हैं ना बच्चों आप, यह सुरंग जैसी जगह बनी हुई है, इसके अंदर से जाएंगे जब आप तो यहाँ ठंडी हवा आ रही है। शैलजा, लिखा हुआ था कि यहाँ फौजी रहते हैं, रहते थे। श्रीधर, अरे यह देखो, यह बोर्ड भी है, फिर भी इस दीवार का क्या हाल है। शैलजा, ओहो, मैं तो सोचकर ही सिंहर जाती हूँ, इस दीवार ने सैकड़ों सालों में क्या क्या नज़ारे देखे होंगे, कितने ही सुल्तान और उनकी बेगम, हाथी घोड़े और न जाने क्या क्या, पर हम लोगों ने कुछ ही सालों में इसका क्या हाल कर दिया है। कल्याणी, पता नहीं लोग इन दीवारों को अपने नाम लिख लिख कर गंदा क्यों कर देते हैं। तो बच्चों आप ध्यान रखें, कभी भी किसी दीवारों पर अपना नाम ना लिखें या कोई गलत सलत बातें दीवारों पर ना लिखें, इससे दीवारें गंदी होती हैं। और आगे यहाँ पर पढ़ेंगे हम, आंखें बंद करके पहुँचो उस ज़माने में, मान लो कि तुम उसी समय में हो जब गोलकोंडा में पूरा का पूरा शहर बसा था। अब इन सवालों के बारे में सोचो, अपनी क्लास में बताओ, चाहो तो ग्रुप में नाटक भी कर सकते हो आप बच्चों। यहाँ पर जो है सुल्तान ने अपने महल में, सुल्तान अपने महल में क्या कर रहे हैं, उनके कपड़े कैसे हैं, उनके सामने कौन-कौन से पकवान पेश हो रहे हैं, लेकिन बेचारे हैं किन फिक्रों में, और हाँ किस भाषा में बातचीत कर रहे हैं। तो इनका उत्तर हम आपको अभी इसी वीडियो में इस प्रश्न का उत्तर दिखाने वाले हैं बच्चों, आप हमारे साथ जुड़े रहें। इसके बाद है यहाँ पर शिक्षक संकेत फिर से आपके टीचर के लिए। इस गतिविधि के जरिए बच्चों को यह सोचने के लिए प्रोत्साहित करें कि उस समय रहन सहन, व्यवसाय, खान पान आदि कैसे होते होंगे। इन विचारों को वे अलग अलग तरीकों से व्यक्त कर सकते हैं, जैसे अभिनय करके यानी नाटक करके, चित्र बनाकर, कहानी बनाकर या किसी और तरीके से। तो बच्चों आप इसके बारे में विचार करें, सोचें और अंदाज लगाएं कि उस ज़माने में राजा लोग क्या खाते होंगे, किस प्रकार के कपड़े पहनते होंगे।
इसके बाद यहाँ पर उनके महल पर फव्वारे तो चल ही रहे होंगे ना। अंदर से महल आलीशान पर्दों और कॉलोनी के साथ साथ कैसा लग रहा है और गुलाब चमेली के फूलों की खुशबू कहाँ से आ रही है। अगला है, किस किस चीज़ के कारखाने देख पा रहे हो? कारखानों में कितने लोग काम कर रहे हैं? उन लोगों ने कैसे कपड़े पहन रखे हैं? कितनी देर काम करते होंगे? और अगला प्रश्न है बच्चों, अरे वहाँ देखो, वह कारीगर पत्थरों को छैनी और हथौड़ों से काट काट कर कितनी सुंदर नक्काशी कर रहा है। क्या पत्थरों की धूल से कारीगरों को कोई दिक्कत हो रही है? तो बच्चों, इन प्रश्नों के उत्तर हम आपको अभी दिखाएंगे। आगे है यहाँ पर पढ़ते हैं, म्यूजियम पहुँचे। गोलकोंडा देखकर वापसी में ये बच्चे हैदराबाद के म्यूजियम यानी संग्रहालय में भी गए। म्यूजियम में बहुत पुरानी चीज़ें रखी होती हैं। इस म्यूजियम में गोलकोंडा किले के आसपास खुदाई के दौरान मिली चीज़ें भी थी, जैसे बर्तन, औजार, जेवर, हथियार वगैरह। तो शैलजा क्या कहती है, अरे ये बर्तनों के टुकड़े भी संभाल कर इस शीशे की अलमारी में क्यों रखे हुए हैं? आप देख रहे हैं ना बच्चों, ये है शीशे की अलमारी में रखे हुए बर्तनों के टुकड़े उस ज़माने की याद के लिए। आगे वह देखो, वह छोटी सी प्लेट तो कांसे की है, वह नीला टुकड़ा तो चीनी मिट्टी का लगता है। आगे दीदी कहती है, इन्हीं सब चीज़ों से तो पता चलता है कि उस ज़माने में लोग कैसे रहते थे, किन किन चीज़ों का इस्तेमाल करते थे, क्या क्या बनाते थे। सोचो, अगर यह सब संभाल कर नहीं रखा होता तो क्या तुम आज उस ज़माने के बारे में इतना कुछ जान पाते? तो नहीं जान पाते ना बच्चों। तो इसके बाद यहाँ पर फिर से आपके लिए शिक्षक संकेत हैं। बच्चों को प्रोत्साहित करें कि अपने बड़े बूढ़ों और आसपास के लोगों से पुराने समय के बारे में बातचीत करें, या इतिहास की समझ बनाने में सहयोगी रहेगा। तो बच्चों, आप करेंगे ना अपने बड़े बूढ़ों से जो है बातचीत कि पुराने ज़माने में लोग क्या खाते थे, कैसे रहते थे, कैसे कपड़े पहनते थे, आदि आदि, ये सब पूछना आप। उसके बाद है लिखो। यहाँ पर देख रहे हैं आप, तुमने आसपास किस किस तरह के बर्तनों का इस्तेमाल होते देखा है, ये प्रश्न है आपके लिए। दूसरा है, अपने दादा दादी से पता करो कि उनके समय में किस किस तरह के बर्तनों का इस्तेमाल में लाया जाता था, और क्या तुम भी कभी किसी म्यूजियम में गए हो, उसके बारे में सुना है, वहाँ क्या क्या होता है। तो इन प्रश्नों के उत्तर आपको अभी इसी वीडियो में हम देने वाले हैं। इसके बाद बच्चों आगे पढ़ते हैं इमारत का सर्वे और लिखो यहाँ पर, क्या तुम्हारे घर के आसपास कोई ऐसी पुरानी इमारत है जिसे देखने के लिए लोग आते हैं? यदि हाँ तो कौन सी है, उसके बारे में आप लिखेंगे। क्या तुम कभी कोई ऐसी ही पुरानी इमारत देखने कहीं दूर गए हो? कौन सी इमारत देखने गए? वह तुम्हें क्या कुछ बोलती सी लगी? क्या जान पाए उस समय के बारे में जब वह इमारत बनी थी? अगला प्रश्न है बच्चों, वह कितनी पुरानी है, तुम्हें कैसे पता चला?
और अगला प्रश्न है, वह किस चीज़ से बनी है, किस रंग की है, क्या उसमें कुछ खास तरह के डिज़ाइन बने हैं, यहाँ बनाओ। तो इस प्रकार से आपने डिज़ाइन भी बनाना है, उसमें कौन लोग रहते होंगे, वहाँ क्या क्या काम होता होगा, क्या अभी भी उसमें लोग रहते हैं। तो इन सब प्रश्नों के उत्तर बच्चों आपको यहाँ लिखने हैं। तो हम आपको इन प्रश्नों के उत्तर बताएंगे, आप उन्हें अपनी नोटबुक में भी लिख सकते हैं। इसके साथ ही बच्चों आगे पढ़ते हैं, फिर से शिक्षक संकेत है यहाँ पर आपके टीचर के लिए। तो बच्चों किससे इतिहास के स्रोतों के बारे में बात करें, जैसे कि नक्शे, चित्र खुदाई से निकली चीज़ें, किताबें, हिसाब किता किताबें और हिसाब के दस्तावेज। तो ये सब आपके टीचर आपको बता सकते हैं इतिहास के बारे में पूरी बातचीत करके कि किस प्रकार से लोग रहते थे, क्या क्या करते थे, क्या क्या काम धंधे हुआ करते थे। इसके बाद आगे है तुम भी अपना म्यूजियम बनाओ। तो बच्चों यहाँ पर आपके लिए कुछ बनाने के लिए है, रजनी केरल के मल्लापुरम जिले के एक सरकारी स्कूल में पढ़ती है। उन्होंने अपनी क्लास के बच्चों के साथ मिलकर अपने आसपास के बहुत से घरों से पुरानी चीज़ें जमा की। तो आप भी करेंगे ना बच्चों, जैसे पुरानी छड़ियाँ, छतरियाँ, लकड़ी की खड़ाऊ, चप्पल जिसे कहते थे, जैसे रामचंद्र जी के खड़ाऊ आपने सुने होंगे, वो क्या पहनते थे, लकड़ी की चप्पल को खड़ाऊ बोलते हैं बच्चों। आजकल कैसी चप्पलें आती हैं, प्लास्टिक की या रबड़ की, पहले कैसी आती थी, लकड़ी की, उन्हें क्या बोलते थे, खड़ाऊ। इसी प्रकार बर्तन वगैरह, उन्होंने आजकल ये सब चीज़ें जैसी होती हैं वह भी देखा। फिर बच्चों ने और रजनी ने मिलकर एक प्रदर्शनी लगाई जिसे आसपास के लोग भी देखने आए। तुम भी यह कर सकते हो। तो आप भी करेंगे ना बच्चों, अपने आस पड़ोस से पुरानी पुरानी चीज़ें इकट्ठे करें और उन्हें एक जगह पे इकट्ठे करें और फिर लोगों को दिखाएं। और आगे है चित्र को देखो और बताओ। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये बहुत बड़ा यहाँ पर ये जो चित्र सा बना हुआ है, यहाँ पर दुनिया भर की पुरानी पुरानी चीज़ें रखी हुई हैं। यह लगभग 500 साल पुरानी पेंटिंग है। ये बच्चों ये क्या है, एक पेंटिंग है और कितनी पुरानी है, 500 साल पुरानी, जिसमें दिखाया गया कि आगरे का किला किस तरह बनाया जा रहा था। तो देख रहे हैं ना आप यहाँ पर किला किस तरह से बना। आपने देखा है आगरा बच्चों? नहीं देखा? कोई बात नहीं, आप अपने मम्मी पापा से बोलें कि हमें आगरा का किला देखने जाना है और वहाँ के बारे में आप बहुत सारी जानकारी इकट्ठी करके ला सकते हैं। तो यहाँ पर ये वही चित्र दे रखा है कि आगरा का किला किस प्रकार से बना था। चित्र में लोग किस किस तरह के काम करते नजर आ रहे हैं, कितनी औरतें और कितने मर्द काम कर रहे हैं। देखो यह भारी खंबा ढलान पर कैसे ऊपर ले जाया जा रहा है। यहाँ पर देख रहे हैं ना बच्चों आप किस प्रकार से खंबे को ऊपर ले जा रहे हैं। भारी चीज़ ढलान पर चढ़ानी आसान होती है या सीधी ऊपर ले जानी। क्या मसक में भरकर पानी ले जाता हुआ आदमी देख पाए आप यहाँ पर बच्चों, जो पानी भरकर ले जा रहा हो मसक में भर के।
और इसके बाद आगे हम क्या समझे, इस पाठ में दिया हुआ है बच्चों, हम क्या समझे। संगीता को लगता है कि म्यूजियम से पुरानी चीज़ें संभाल कर रखना बेकार है। तुम उसे कैसे समझोगे कि म्यूजियम का होना ज़रूरी है? तो आप उसको समझाओगे बच्चों। संगीता को लगता है कि जो पुरानी चीज़ें हैं ना, ये इकट्ठी करना बेकार है, लेकिन आप उसे कैसे समझाएंगे? तुम्हें क्या लगता है इस पाठ का नाम बोलती इमारत क्यों रखा गया है? तो इन प्रश्नों के उत्तर हम आपको अब बताने वाले हैं बच्चों। इस पाठ को हमने यहाँ तक पढ़ा, आपने भी हमारे साथ साथ पढ़ा। उम्मीद है कि आपको यह पाठ अच्छे से समझ आया होगा। हमने आपको इस पाठ के बारे में जैसे आपको बताया था कि आपको इस पाठ के प्रश्न उत्तर अभी आपको जो है हम बताने वाले हैं। तो चलिए अब सीधे जान लेते हैं इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर। आप इस पाठ को अपनी पाठ्य पुस्तक से पढ़ें और चाहे तो इसी वीडियो के माध्यम से आप इस पाठ को दोबारा से एक बार अच्छे से पढ़ें, इसे अच्छे से समझें और याद भी करें। और इसके बाद जो हम आपको यहाँ पर प्रश्नों के उत्तर बता रहे हैं उन्हें आप याद भी करेंगे और अपनी नोटबुक में नोट भी करेंगे ताकि आपको परीक्षा के समय सभी प्रश्नों के जवाब देने में आसानी हो जाए। तो चलिए शुरू करते हैं पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर। तो बच्चों आप ध्यान दें, हम क्या पढ़ रहे हैं, कक्षा 5 पर्यावरण अध्ययन यानी EVS के अंतर्गत चैप्टर नंबर 10 bolati imaraten। हमने आपको अभी पाठ के बारे में पूरी जानकारी दी। आइए अब जान लेते हैं इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर। तो आप देख रहे हैं बच्चों, यहाँ पर पाठ का नाम है bolati imaraten और हम आपको बता रहे हैं पाठ के प्रश्न उत्तर, अभ्यास प्रश्न उत्तर। तो यहाँ पर सबसे पहले आप देखेंगे अपनी जो पाठ्य पुस्तक है आपकी किताब के 88 नंबर पेज पर, कितने नंबर पर, 88, 88 नंबर पेज पर देखें, वहाँ पर आपके लिए वहाँ पर आप देखेंगे सोचो। और सोचो में पहला प्रश्न है यहाँ पर आपके लिए, इतने सारे बुर्ज क्यों बनाए गए होंगे? उत्तर लिखेंगे, इतने सारे बुर्ज सुरक्षा के लिए बनवाए गए होंगे। और इसके बाद दूसरा प्रश्न था आपके लिए, बुर्ज में ये बड़े-बड़े छेद क्यों बने होंगे? उत्तर होगा, बुर्ज में बड़े-बड़े छेद बाहर देखने के लिए बने होंगे। इसके बाद तीसरा प्रश्न है बच्चों, सीधी सपाट दीवार से झांकने में और बुर्ज से झांकने में क्या अंतर होगा? तो आप उत्तर लिखेंगे, सीधी सपाट दीवार से झांकने में आप छिप नहीं सकते हैं, बुर्ज से झांकने में आप छिप सकते हैं और यह सुरक्षा के लिए अच्छी बात है। इसके बाद अगला प्रश्न है, बुर्ज के पीछे खड़े हुए छेदों में से देखने वाले सिपाहियों को हमला करने में क्या मदद मिलती होगी? उत्तर होगा आपका, बुर्ज के पीछे खड़े हुए छेदों में से देखने वाले सिपाहियों को छुपकर हमला करने में मदद मिलती होगी। अगला प्रश्न बच्चों आप देखेंगे 89 नंबर पेज पर, आप देख रहे हैं यहाँ पर 89 यानी उननब्बे नंबर पेज पर, और यहाँ पर आपके लिए लिखा होगा सोचो और चर्चा करो। तो प्र-, पहला प्रश्न है यहाँ पर, फव्वारे कैसे चलते होंगे? उत्तर लिखेंगे, फव्वारे किसी मशीन से चलते होंगे। अगला प्रश्न है दूसरा, हवा और रोशनी का क्या इंतजाम होगा? उत्तर लिखेंगे, हवा और रोशनी के लिए दरवाजे, खिड़कियां, रोशनदान आदि बनवाए गए थे। अगला तीसरा प्रश्न है बच्चों, चित्र में दीवार पर की गई नक्काशी को ध्यान से देखो, इतनी सुंदर और बारीक नक्काशी करने में किन औजारों का इस्तेमाल होता होगा?
तो आपने देखा था बच्चों नक्शा, तो उसमें कैसे किन औजारों का इस्तेमाल किया गया होगा? उत्तर लिखेंगे, इतनी सुंदर और बारीक नक्काशी के लिए हथौड़ा, छेनी आदि का इस्तेमाल होता होगा। अगला प्रश्न है बच्चों यहाँ पर चौथा प्रश्न, हमारे देश में आज भी कई जगह बिजली नहीं है, पर जिन जगहों पर बिजली है अगर वहाँ एक हफ्ते तक बिजली ना आए तो कौन-कौन से कामों में मुश्किल होगी? आप उत्तर लिखेंगे, बिजली नहीं है जहाँ, यानी कि बिजली नहीं आने पर चारों तरफ अंधेरा हो जाएगा, पंखा, टीवी, कंप्यूटर आदि हम नहीं चला पाएंगे, हम आधुनिक घरेलू उपकरणों का इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। अगले नंबर पेज पर चलेंगे बच्चों आप, आप ध्यान दें 90 नंबर पेज यानी कि 90 नंबर पेज पर आप देखें अपनी किताब के, वहाँ पर पहला प्रश्न आपके लिए, तुम जिस जगह पर हो वहाँ पर सूरज किस दिशा में उगता है और किस दिशा में डूबता है? पता करो कि तुम जहाँ खड़े हो वहाँ से पूरब दिशा में क्या-क्या है, पश्चिम में क्या-क्या है तथा उत्तर दक्षिण में क्या-क्या है। उत्तर लिखेंगे आप, जिस जगह मैं हूँ वहाँ सूरज पूरब में उगता है और पश्चिम में डूबता है। मेरे पूरब में पहाड़ और पश्चिम में पार्क है, मेरे उत्तर में डाकघर है और दक्षिण में एक विद्यालय है। इस प्रकार से आप लिख सकते हैं और चाहे तो बच्चों आप अपने हिसाब से भी लिख सकते हैं जिस जगह पर आप खड़े हैं। और उसके बाद है बताओ और लिखो। यहाँ पर प्रश्न है आपके लिए, गोलकोंडा के नक्शे को देखो, चारों दिशाएं तीर के निशान से दिखाई गई हैं। तो इसका यहाँ पर आप ध्यान दें बच्चों कि गोलकोंडा के नक्शे में देखो चारों दिशाएं तीर के निशान से दिखाई गई हैं। तो यहाँ पर जो है पहला प्रश्न है, अगर तुम बोडली दरवाजे से किले के अंदर देख रहे हो तो कटोरा हौज किस दिशा में है? उत्तर लिखेंगे, नक्शे के अनुसार कटोरी हौज उत्तर दिशा में है। इसके बाद दूसरा प्रश्न है, अगर कोई बंजारा दरवाजे के अंदर आ रहा है तो कटोरा हौज उसकी किस दिशा में होगा? उत्तर लिखेंगे दक्षिण दिशा में होगा। अगला है यहाँ पर तीसरा प्रश्न बच्चों, वाला हिसार से तुम किस दिशा में चलोगे कि मोती महल पहुंच जाओगे? उत्तर लिखेंगे आप पूर्व पूरब दिशा में। और इसी प्रकार से चौथा प्रश्न है, किले की बाहरी दीवार पर कितने दरवाजे दिख रहे हैं? उत्तर होगा नौ दरवाजे दिख रहे हैं। और इसी प्रकार पांचवा प्रश्न है, गिनकर बताओ किले में कितने महल हैं? उत्तर लिखेंगे किले में तीन महल हैं। तो इस प्रकार से आपके पाठ में जो आपने देखा था बच्चों, वो सभी प्रश्नों के उत्तर इस प्रकार से होंगे। छठा प्रश्न है, पानी के लिए क्या क्या इंतजाम दिख रहे हैं, जैसे बावड़ी, कुएं, हौज। उत्तर लिखेंगे पानी के लिए पांच बावड़ी और तीन हौज हैं। आपने देखा था ना किताब में, आपने ध्यान से नहीं पढ़ा होगा, ध्यान से नहीं देखा होगा बच्चों, आप ध्यान से देखें आपको ये सब दिखाई देंगे। और सातवां प्रश्न है, नक्शे में एक सेंटीमीटर ज़मीन पर 110 मीटर की दूरी दिखती है। अब बताओ, यहाँ पर आप लिखेंगे बताओ, नक्शे में फतेह दरवाजे से बाला हिसार, यहाँ पर जो है आप बीच में लिखेंगे सेंटीमीटर की दूरी पर है, ज़मीन पर यह दूरी मीटर होगी, कितनी मीटर होगी? उत्तर में लिखेंगे नक्शे में फतेह दरवाजे से वाला हिसार आठ सेंटीमीटर की दूरी पर और ज़मीन पर यह दूरी 880 मीटर होगी। इसके बाद आठवां प्रश्न है, मकई दरवाजे से फतेह दरवाज़ा कितनी दूर है? उत्तर लिखेंगे, मकई दरवाजे से फतेह दरवाज़ा 100 मीटर की दूरी पर है। इसके बाद अगले पेज पर चलेंगे बच्चों, 93 नंबर पेज पर। यहाँ पर आपके दिखेगा चर्चा करो, यानी तिरानवे नंबर पेज पर देखें आप, चर्चा करो। और पहला प्रश्न है, क्या तुमने हाल में ही सुना है कि किसी देश में दूसरे देश पर हमला किया है, यानी किसी देश ने दूसरे देश पर हमला किया है? तो उत्तर लिखेंगे, हाल ही में अमेरिका ने इराक पर हमला किया था। किया था ना बच्चों, आपने भी सुना होगा। और दूसरा प्रश्न है, पता करो कि हमला क्यों हुआ होगा। तो यहाँ पर आप हमली ना लिखें बच्चों, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है हमला लिखें, हमला क्यों किया होगा। उत्तर लिखेंगे, अमेरिका इराकी राष्ट्रपति को पकड़ना चाहती थी। यहाँ पर लिखेंगे पकड़ना चाहती थी। और इसके बाद तीसरा प्रश्न है, किस तरह के हथियार इस्तेमाल किए गए थे? उत्तर लिखेंगे, इस युद्ध में बहुत तरह की मिसाइलें, बंदूकें, लड़ाकू विमान, टैंकर आदि चले थे। इसके बाद चौथा प्रश्न है, किस किस तरह का नुकसान हुआ? उत्तर में लिखेंगे, इस लड़ाई में हजारों लोगों की जानें गई, बहुत से घर टूट कर बिखर गए, संपत्ति का नुकसान हुआ, पता करो। इसके बाद यहाँ पर जो है इतना उत्तर लिखेंगे आप यहाँ तक। इसके बाद ये सब नहीं लिखेंगे और यहाँ से यहाँ तक ये उत्तर होगा। ध्यान दिया आपने बच्चों, ये उत्तर यहाँ से यहाँ तक होगा। इसके बाद अगला प्रश्न है ये आपके लिए, ये दूसरा प्रश्न है यहाँ से पता करो। आप देख रहे हैं यहाँ पर पता करो, श्रीधर ने किले में जो तोप देखी थी वह कांसे की बनी है। और इसके बाद पांचवा प्रश्न है यहाँ पर, तुमने कभी कांसे की कोई चीज़ देखी है? उत्तर लिखेंगे, हाँ, मैंने कांसे का दिया, मोमबत्ती, स्टैंड और मूर्तियाँ देखी हैं। आपने थालियाँ भी देखी होंगी बच्चों, तो आप थाली भी लिख सकते हैं। अगला प्रश्न है, तुम्हारे घर में जो आसपास कांसे की कौन-कौन सी चीज़ें थी या आज भी हैं, रंग से पहचानने की कोशिश करो कि कौन-कौन सी चीज़ें तांबे की, पीतल और कांसे की बनी हैं। तो आपके घर में क्या-क्या चीज़ें हैं बच्चों? उत्तर में लिखेंगे, मेरे घर में कारों की बनी, यहाँ पर जो है कांसे की बनी लिखेंगे आप, कांसे की। यहाँ पर कार नहीं लिखें आप, कांसा लिखें। कांसे की बनी चीज़ें लोटा और गिलास है, पीतल की बनी चीज़ें पूजा की थाली और कटोरा है। और इसके बाद बच्चों आप देखेंगे 94 नंबर पेज पर, आप देखें अपनी किताब के, यहाँ पर है पानी का इंतजाम। और पहला प्रश्न आपके लिए, बैलों का इस्तेमाल क्यों हो रहा है? तो यहाँ पर जो है उत्तर लिखेंगे, बैलों का इस्तेमाल पानी खींचने के लिए हो रहा है। और दूसरा प्रश्न है, अंदाज़ा लगाओ कि बैलों के घूमने से इस डंडे के ठीक नीचे लगा ड्रम किस दिशा में घूमेगा? उत्तर लिखेंगे, घड़ी के विपरीत दिशा में। और तीसरा प्रश्न है, दांतेदार पहिए से लगा डंडा जमीन के नीचे से जाकर किस पहिए से जुड़ा होगा? तो यहाँ पर आप उत्तर लिखेंगे, दांतेदार पहिए से लगा डंडा जमीन के नीचे से जाकर बड़े पहिए से जुड़ा है। और अगला प्रश्न है बच्चों, बैलों के घूमने से डिब्बों की माला पानी को कैसे चढ़ाती है? उत्तर में लिखेंगे, खाली डिब्बा जब नीचे जाता है उसमें पानी भर जाता है, जब यह डिब्बा ऊपर आता है तो उसका पानी नाली में खाली हो जाता है। इस प्रकार से आप लिखेंगे तो यहाँ पर दो बार पानी पानी ना लिखें। और इसके बाद पांचवा प्रश्न है बच्चों, किस तरह पानी को कुएँ से निकाल कर टैंकों में भरा जाता है? उत्तर में लिखेंगे, कुएँ के पानी को बिजली से चलने वाले पंप से निकालकर टैंकों में भरा जाता है। और छठा प्रश्न है आपका, तुमने इस तरह एक दूसरे से जुड़े पहियों को, पहियों का इस्तेमाल होते हुए और कहाँ देखा है? जैसे साइकिल में गियर या और कहीं। उत्तर में लिखेंगे, इस तरह के एक दूसरे से जुड़े पहियों का इस्तेमाल पानी निकालते समय मोटर में देखा है और साइकिल में भी आपने देखा है बच्चों। इसके बाद सातवां प्रश्न आपके लिए, अपने आसपास देखो और पता करो कि आज ज़मीन के नीचे से पानी को ऊपर तक कैसे पहुंचाया जाता है। उत्तर लिखेंगे, ज़मीन से पानी मोटर से खींचकर ऊपर चढ़ाया जाता है। आजकल यही तो होता है ना बच्चों, आपके घरों में भी मोटर लगी हुई है और पानी को नीचे से ऊपर चढ़ाया जाता है। अगला आठवां प्रश्न है बच्चों, बिजली से पानी ऊपर तक कैसे चढ़ाया जाता है? बिना बिजली के पानी ऊपर कैसे चढ़ाएंगे? उत्तर में लिखेंगे, बिजली मोटर से पानी नीचे से खींचकर ऊपर चढ़ाती है, बिना बिजली के चापाकल से पानी नीचे से खींचा जाता है। चापाकल क्या होता है बच्चों? आप यहाँ पर कंफ्यूजन ना करें, चापाकल क्या मतलब होता है हैंड पंप। हैंड पंप से भी आप पानी खींचते हैं ना, तो चापाकल बोलते हैं हैंड पंप को। और इसके बाद यहाँ पर जो है अगला है पेज पर चलेंगे आप 95 नंबर यानी पिचानवे नंबर पेज पर, आंखें बंद करके पहुँचो उस ज़माने में, ये था आपके लिए। तो यहाँ पर पहला प्रश्न है, सुल्तान अपने महल में क्या कर रहे हैं? उनके कपड़े कैसे हैं? उनके सामने कौन-कौन से पकवान पेश हो रहे हैं? लेकिन बेचारे हैं किन फिक्रों में और कहाँ और हाँ किस भाषा में बातचीत कर रहे हैं? उत्तर में लिखेंगे, सुल्तान अपने महल के दरवाजे दरबार में बैठे हैं, उनके कपड़े पारंपरिक राजाओं जैसे हैं, वे बहुत सारे जेवर पहने हुए हैं, उनके लिए तरह तरह के शाही पकवान पेश हो रहे हैं। वे अपने मंत्रियों के मंत्रियों से दूसरे राजा द्वारा आक्रमण की बात कर रहे हैं, वे पारसी भाषा में भी बात कर रहे हैं। इस प्रकार से आप लिखेंगे। अरे यार, तो बच्चों अब देखेंगे हम यहाँ पर 96 नंबर पेज पर, और पहला प्रश्न है यहाँ पर, उनके महल पर फव्वारे तो चल ही रहे होंगे ना, अंदर से महल आलीशान पर्दों और कॉलोनी के साथ कैसा लग रहा है, और गुलाब चमेली के फूलों की खुशबू कहाँ से आ रही है। तो यहाँ पर आप क्या उत्तर लिखेंगे? आप लिखेंगे, महल में बहुत ही सुंदर फव्वारा चल रहा है, महल सुंदर कॉलोनी और पर्दों से सजकर बहुत ही आलीशान लग रहा है, बागों से गुलाब और चमेली की भीनी भीनी खुशबू आ रही है। इस प्रकार आप उत्तर लिखेंगे। अगला प्रश्न है, किस किस चीज़ के कारखाने देख पा रहे हो? कारखानों में कितने लोग काम कर रहे हैं? उन लोगों ने कैसे कपड़े पहन रखे हैं और कितनी देर काम करते होंगे? उत्तर में लिखेंगे आप, हम कपड़े, बर्तन और खिलौने के कारखाने देख पा रहे हैं। एक कारखाने में 20 लोग काम कर रहे हैं, लोगों ने धोती पहन रखी है, ये लोग सुबह से देर शाम तक काम करते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है बच्चों, यहाँ पर तीसरा प्रश्न है, अरे वहाँ देखो, वह कारीगर पत्थरों को छेनी और हथौड़ों से काट काट कर कितनी सुंदर नक्काशी कर रहा है। क्या पत्थरों की धूल से कारीगर को दिक्कत हो रही है? उत्तर क्या लिखेंगे आप? उत्तर लिखेंगे, पत्थरों की धूल से कारीगर को बीमारी हो सकती है, इसलिए सभी कारीगर अपनी नाक पर कपड़ा बांधे हुए रहते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपके लिए लिखो। और पहला प्रश्न है, तुमने आसपास किस किस तरह के बर्तनों का इस्तेमाल होते देखा है? उत्तर लिखेंगे, मैंने अपने आसपास पीतल, स्टील, तांबा आदि के बर्तनों का इस्तेमाल होते हुए देखा है। और अगला प्रश्न है बच्चों, दूसरा प्रश्न, अपने दादा दादी से पता करो उनके समय में और किस किस तरह के बर्तन का इस्तेमाल किया जाता था। उत्तर देखेंगे आप, उनके समय में पीतल, तांबा और मिट्टी के बर्तन इस्तेमाल में लाए जाते थे। तीसरा प्रश्न है बच्चों, क्या तुम भी किसी म्यूजियम में गए हो या उसके बारे में सुना है, वहाँ क्या-क्या होता है? उत्तर में लिखेंगे, मैं कोलकाता के म्यूजियम में गया हूँ, वहाँ बहुत पुराने सामान जैसे राजाओं के कपड़े, हथियार, बर्तन, पेंटिंग आदि रखे जाते हैं। और बच्चों आप चाहें तो आपने कोई अन्य म्यूजियम देख रखा है तो आप उसके बारे में भी यहाँ पर लिख सकते हैं, अपने हिसाब से भी उत्तर आप दे सकते हैं। इसके बाद 97 नंबर यानी सत्तानबे नंबर पेज पर आप देखें अपनी किताब के, यहाँ पर है इमारत का सर्वे लिखो। और पहला प्रश्न है, क्या तुम्हारे घर के आसपास कोई ऐसी पुरानी इमारत है जिसे देखने के लिए लोग आते हैं? यदि है तो कौन सी? तो आपके घर के आसपास कोई है बच्चों तो आप उसके बारे में लिख सकते हैं, नहीं तो ऐसे लिखें। उत्तर होगा, मैं दिल्ली के चांदनी चौक में रहता हूँ, वहाँ लाल किला है। और दूसरा प्रश्न है, क्या तुम कभी कोई ऐसी ही पुरानी इमारत देखने कहीं दूर गए हो? कौन सी जगह? वह तुम्हें क्या कुछ बोलती सी लगी? क्या जान पाए उसके समय के बारे में? तो आप उत्तर में लिख सकते हैं, मैं ताजमहल देखने आगरा गया था। ताजमहल बहुत ही सुंदर बना हुआ था, वह मुगल बादशाह शाहजहाँ के द्वारा बनवाया गया था। और इसके बाद अगला प्रश्न है, वह कितनी पुरानी है, तुम्हें कैसे पता लगी? उत्तर में, यह लगभग 400 साल पुराना है, ऐसा मैंने किताबों में पढ़ा है। इसके बाद अगला प्रश्न है, किस रंग का है? उत्तर लिखेंगे सफ़ेद रंग का। और पांचवा यहाँ पर जो है प्रश्न आपके लिए, क्या उसमें कुछ खास तरह के डिजाइन बने हैं, यहाँ बनाओ। उत्तर में आप जो है बच्चों इस प्रकार से आप डिजाइन बना सकते हैं। इस प्रकार के डिजाइन होते हैं ना पुरानी इमारतों पे बने हुए, तो इस प्रकार से आप या कोई अन्य डिजाइन आप दिखा सकते हैं बनाकर अपनी नोटबुक में। इसके बाद बच्चों छठा प्रश्न है आपके लिए, उसमें कौन से लोग रहते होंगे? उत्तर, उसमें कोई नहीं रहता। और इसके बाद सातवां प्रश्न है, वहाँ क्या-क्या काम होता है? उत्तर लिखेंगे, वहाँ कोई काम नहीं होता, लोग वहाँ घूमने आते हैं, इसलिए तो जाते हैं ना बच्चों ताजमहल देखने के लिए। और अगला है, क्या अभी भी उसमें लोग रहते हैं? उत्तर, वहाँ अब कोई नहीं रहता।
इसके बाद देखेंगे आप 98 नंबर पेज, अट्ठानवे नंबर पेज पर देखें आप, यहाँ पर जो है पहला प्रश्न है, लोग किस तरह के काम करते नजर आ रहे हैं? उत्तर लिखेंगे, लोग किले का निर्माण के काम कर रहे हैं, यानी किले को बना रहे हैं। और दूसरा प्रश्न, कितनी औरतें और मर्द काम कर रहे हैं? उत्तर लिखेंगे, 20 मर्द और दो औरतें काम कर रही हैं। इसके बाद तीसरा प्रश्न है, भारी खंभा ढलान पर कैसे ऊपर ले जा रहे हैं? भारी चीज़ ढलान पर चढ़ाना आसान होता है या सीधे ऊपर ले जाना? उत्तर लिखेंगे, भारी चीज़ ढलान पर ले जाना आसान होता है, सीधी चीज़ ऊपर ले जाना कठिन होता है। इसके बाद बच्चों ये है आपका चौथा प्रश्न यहीं पर, क्या मशक में भरकर पानी ले जाता हुआ आदमी देख पाए? उत्तर में लिखेंगे, हाँ, मशक में पानी भरकर ले जाता हुआ आदमी दिखाई दे रहा है। इसके बाद अगले प्रश्न यहाँ पर हम क्या समझे, और पहला प्रश्न है, संगीता को लगता है कि म्यूजियम में पुरानी चीज़ें संभाल कर रखना बेकार है, तुम उसे कैसे समझाओगे कि म्यूजियम का होना ज़रूरी है? तो उत्तर में बच्चों आप क्या लिखेंगे, म्यूजियम में बहुत पुरानी वस्तुएं रखी रहती हैं जो हमें प्राचीन काल के लोगों के रहन सहन, उनकी संस्कृति के बारे में बताती हैं, इसलिए म्यूजियम बहुत ज़रूरी है। इस प्रकार से आप उसे समझा सकते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है, तुम्हें क्या लगता है इस पाठ का नाम बोलती इमारत क्यों रखा गया होगा? उत्तर में लिख सकते हैं, इस पाठ में बहुत सारी इमारतों के बारे में बताया गया है, इसलिए इस पाठ का नाम बोलती इमारत ते रखना बिल्कुल सही है। तो इस प्रकार से बच्चों इस पाठ के साथ ही इस प्रश्न इस प्रश्न के साथ ही इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर यहाँ पर समाप्त होते हैं। हम क्या पढ़ रहे थे आज? कक्षा पाँच पर्यावरण अध्ययन यानी EVS के अंतर्गत चैप्टर नंबर टेन बोलती इमारतें। हमने आपको बताया यहाँ पर पाठ पढ़ के पूरा, आपने भी हमारे साथ पढ़ा होगा। साथ ही साथ हमने आपको बताया इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर। उम्मीद है कि आपको इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर अच्छे से समझ आए होंगे। आप इस पाठ को बार बार पढ़ें, सुनें, इन प्रश्नों के उत्तरों को अपनी नोटबुक में नोट करें और इन्हें याद करें ताकि आपको परीक्षा के समय कोई परेशानी ना हो। बच्चों आप ध्यान दें, कक्षा पाँच पर्यावरण अध्ययन यानी EVS और कक्षा पाँच हिंदी के सभी पाठों को पढ़ने के लिए, उसके प्रश्न उत्तर जानने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। आज के लिए इतना काफ़ी है। लगातार इसी प्रकार हमारे साथ जुड़े रहें। आपका दिन शुभ हो।